अरे यार ये कहाँ इसको लगाऊं मैं, इसमें तो फ़ोन में ईयर ईयरफोन लगाने का कोई ऑप्शन ही नहीं है। अब भैया हमने जो है कि एक ईयरफोन लिया था बहुत पहले, अब बहुत बढ़िया क्वालिटी का जो है ये ईयरफोन है JBL कंपनी का, बहुत मस्त बजता था। अब हमने Mobile फ़ोन जो है अपना बदल दिया, अब Mobile फ़ोन बदल दिया तो भैया इसमें 3.5 mm jack दिया ही नहीं है। अब क्या करें, समस्या ये हो गई कि इसमें अब ये लग नहीं सकता, बेकार हो गए, तो अब क्या करें। तो इसके लिए कोई एक जुगाड़ आता है जो कि type C to 3.5 mm jack के नाम से इंटरनेट पे इजीली अवेलेबल होता है। अब उसमें बड़े सारे आते हैं, कोई लाल रंग का, कोई काले रंग का। भैया कौन सा लें, कौन सा सही है, कौन सा अच्छा है, कौन सा इस पे काम करेगा। Samsung के Mobile फ़ोन्स में ख़ास तौर पे एक सबसे बड़ी समस्या है कि type C to 3.5 mm jack वाला हर एक जो केबल आता है अलग से, हर एक केबल काम नहीं करता। तो हमको कौन सा केबल लेना है इसके लिए, तो हमको वहां पर देखना होगा जिस केबल में DAC DAC लिखा है वो केबल हमारे Samsung के Mobile फ़ोन्स के साथ चलेगा, क्योंकि Samsung के Mobile फ़ोन्स में यहाँ से जो केबल कनेक्ट होती है उसको ज़रूरत है कि उस पर्टिकुलर केबल, जैसे कि अभी मेरे पास यहाँ पे मैंने एक ये केबल ली है तो इसमें इनबिल्ट DAC दिया गया है, तो अगर इसमें इनबिल्ट DAC दिया गया है तो ये काम करेगा। कितना अच्छा DAC है, कितनी अच्छी क्वालिटी है इसकी, ये सब चीज़ें बहुत ज़्यादा डिपेंड करती हैं कि आपको कितनी अच्छी क्वालिटी सुननी है, कितनी अच्छी क्वालिटी आपके लिए सही रहेगी। तो इस हिसाब से इसकी प्राइस रेंज सेट होती है और इसका मैं लिंक नीचे दे दूंगा। ये ऐसे ही भाई मेरे ख्याल से ये कहीं इंटरनेशनली इंपोर्ट किया हुआ है और उसको इंडिया में ये लोग सेल कर रहे हैं, और ये लगभग सभी Samsung के Mobile फ़ोन्स के साथ कनेक्ट होता है। अच्छा, और एक आता है दूसरा रेड कलर का, वो रेड कलर वाला आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है, क्योंकि उसमें क्या होता है, ये देखिए ये इस तरीके का दिखता है और ये जो है ये इंटरनेट पर बहुत ज़्यादा बिकता है क्योंकि ये बाकी के Mobile फ़ोन्स के साथ सपोर्टेड होता है। अब हमको तो लेना है Samsung के लिए, क्योंकि यहाँ प्रॉब्लम है कि Samsung के Mobile फ़ोन के साथ क्या कनेक्ट होता है और क्या नहीं होता है, तो उसके लिए हमको चाहिए। तो उसके लिए जहां पर भी, जैसा कि मैंने बताया कि DAC लिखा हो वो वाला लेना। तो अब कई बार क्या होता है कि जब हम इंटरनेट पे ढूंढ रहे होते हैं तो हमको Samsung का ही ओरिजिनल वाला देखने को मिल जाता है। जैसे कि ये देखिए इंटरनेट पे हम देख रहे हैं, यहाँ पर ये Samsung का ओरिजिनल वाला। तो अब मेरी रिकमेंडेशन क्या होगी कि भैया Samsung का जो ओरिजिनल वाला है वो ही लेना, type C to 3.5 mm jack, क्योंकि रीज़न ये है कि ये मैंने जो लिया है और इससे एक और मैंने एक और मंगाया था, वो मैंने रिटर्न कर दिया। उसके पीछे रीज़न यही था कि इसके अंदर जो भी DAC लगी होती हैं वो इतनी अच्छी नहीं होती कि जितनी की जो Samsung के ओरिजिनल में लग के आती हैं। अब प्रॉब्लम क्या है इसमें मैं आप लोगों को वो बताता हूँ कि क्यों मैं ये कह रहा हूँ कि Samsung का ओरिजिनल ही लेना।
तो इसके अंदर होता क्या है कि ये देखिए, मैं इसको ऐसे कनेक्ट करता हूँ, ये मैंने कनेक्ट कर दिया, अभी ये इसने यहाँ पर आराम से डिटेक्ट कर लिया। अब क्योंकि इसमें DAC इनबिल्ट है तो अब हम इसको यहाँ पर लगा देते हैं अपने Headphone को, और ये देखिए हमने Headphone लगा दिया। अब यहाँ पर अपने Headphone पे हम अगर आवाज़ सुने तो भैया आवाज़ तो बहुत बढ़िया आने लग गई। साउंड क्वालिटी जो है इससे एक डिसेंट साउंड क्वालिटी हमें मिलती है। बारिश हो रही है भैया आज तो झमाझम, लगातार पानी बरस रहा है, पीछे से आप लोगों को आवाज़ सुनाई दे रही होगी। मौसम बहुत बढ़िया हो गया आजकल। खैर मौसम पे बाद में बात करेंगे फिर किसी दिन। फिलहाल यहाँ पर हम बात करते हैं कि इसमें प्रॉब्लम क्या है कि भैया चलो हम, मैं बोल रहा हूँ कि इसमें प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम है, लेकिन प्रॉब्लम है क्या? प्रॉब्लम ये है कि इसकी जो Microphone की क्वालिटी है, अगर आप अपने फ़ोन से वीडियो वगैरह शूट करते हो, साथ में माइक से ऑडियो रिकॉर्ड करना है, तो वो सबसे ज़्यादा वर्स्ट है। मतलब उसके लिए तो मैं कहूँगा इसको निकाल दो और उसके बाद रिकॉर्डिंग शुरू करो, क्योंकि ये जो आता है इसके साथ जब हम उससे रिकॉर्डिंग करते हैं तो आवाज़ पूरी डिस्टॉर्ट हो जाती है, एकदम फटी हुई आवाज़ आती है। मतलब ऐसा लगता है कि इतना ज़्यादा चिल्ला के मैं, अगर मैं खुद की आवाज़ के बारे में बात करूँ तो मैं ऐसा लगता है कि इतना ज़्यादा चिल्ला रहा हूँ कि अरे क्रश्ड साउंड सुनाई देती है। तो मैं आप लोगों को ना वो आवाज़ सुनाता हूँ जो ख़राब की मैं बात कर रहा हूँ। तो अभी सब जो जैसे कि आपके पास भी कोई Headphones होंगे तो उसमें भी इनबिल्ट माइक दिया रहता है जो फ़ोन से कनेक्ट करने के लिए आते हैं, तो उसी से हम रिकॉर्डिंग करके दिखाते हैं। अब हमने यहाँ पे इसको कनेक्ट किया, अब यहाँ चलते हैं साउंड रिकॉर्डर में। यहाँ पे इसने दिखा दिया एक्सटर्नल माइक कनेक्टेड है, इसको कर लेते हैं। अब मैं यहाँ पर कुछ भी बोलता हूँ तो इस वक्त मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि मौसम जो है वो काफ़ी खूबसूरत है और बारिश जो है वो बहुत झमाझम गिर रही है। और जो झमाझम बारिश गिर रही है उस वजह से हो क्या रहा है कि भैया पेड़ पौधे एकदम लहलहा के खिलखिलाते हरे हरे दिख रहे हैं और नए नए पत्तियां आ रही हैं उनमें, देख करके बड़ा ही सुकून मिलता है मुझे तो। तो देखिए क्या हुआ, वॉइस कितनी ज्यादा फटी हुई आ रही है। अब नॉर्मल बात कर लेते हैं। <laughs> अब अगर मैं बात करूं कि जो Microphone जैसे कि मैं यूज़ करता हूं रेगुलर अपने वीडियोस बनाने के लिए, उससे अगर मैं कनेक्ट करके आप लोगों को रिकॉर्डिंग करूं अपने फ़ोन से, जैसे कि अगर यदि आप लोग भी ब्लॉगिंग वगैरह करना चाह रहे हो और सोच रहे हो उसके लिए एक्सटर्नल माइक कनेक्ट करने के लिए इस तरीके की डिवाइस लेने गया, तो वहाँ पर तो भैया ये तो फिर भी एक बार को बर्दाश्त है कि चलो इतना तो चल जाएगा, मगर वो वाला अगर Microphone डायरेक्ट लगाते हैं तो भाई साहब इतना गंदा आवाज आता है। अभी अब मैं आपको वो भी चला के दिखाता हूं, सुनिए आप। तो अभी मैं आप लोगों को मौसम के बारे में बता रहा था, तो मौसम के साथ साथ अगर हम बात करें अपने नेचर के बारे में, अपनी प्रकृति के बारे में, तो आजकल जो हम लोग प्लास्टिक का उपयोग करते हैं ना, वो हमको बंद कर देना चाहिए। उसकी वजह से बहुत ही ज्यादा समस्या हो रही है। बहरहाल यहां पर हम ऑडियो टेस्टिंग की बात कर रहे हैं और आप सुन रहे होंगे कि कितनी गंदी तरीके से आवाज आपको सुनाई दे रही है, एकदम फटी हुई, डिस्टॉर्टेड।
अगर आपके Mobile Phone में 3.5 mm jack नहीं दिया गया है और आप लोगों को चाहिए कि भाई हम एक्सटर्नल माइक यूज़ करें और अपने फ़ोन पे रिकॉर्डिंग करें, चाहे वो वीडियो के लिए हो, चाहे वो आपके पॉडकास्ट के लिए हो, चाहे किसी भी चीज़ के लिए आपको करनी हो, ये रिकमेंडेड नहीं है मेरी तरफ से। हाँ, यदि आप लोग सिर्फ गाने सुनना चाहते हैं, अपने पुराने Headphones को यूज़ करना चाहते हैं, तो वहाँ मैं ये रिकमेंड कर सकता हूँ कि हाँ, इससे एक बहुत ही डिसेंट क्वालिटी की साउंड आती है, आप इसको वहाँ पे परचेज कर सकते हैं। अब लें कौन सा, तो जैसा कि मैंने कहा कि Samsung का जो ओरिजिनल वाला आता है वाइट कलर का, वो आप लो। वो भले ही थोड़ा महंगा मिलेगा, हो सकता है वो मार्केट में इजीली अवेलेबल ना भी हो। आप जो शॉपकीपर है उसको बोलो कि भाई हम एडवांस दे देंगे आपको, आप मंगा दो हमको, हमारे काम की चीज़ है। तो मैं वही रिकमेंड करूँगा कि आप उसी ही की तरफ जाएँ, क्योंकि आप प्रोफेशनल काम कर रहे हो ना भाई। तो भैया आप नहीं चाहोगे ना आपका जो भी काम है वो ख़राब हो जाए, तो मैं कैसे रिकमेंड कर दूं कि ये मेरे काम तो बड़े ख़राब हो गए इसकी वजह से, तो मैं नहीं चाहता कि आप लोग के भी काम ख़राब हो। तो ये मेरे यूज़ में फ़िलहाल आ रहा है जो गाने सुनने उनने के, तो उस हिसाब से ये ठीक है, तो मैंने ये अपने लिए रख लिया, अदरवाइज़ मैं इसे रिटर्न कर देने वाला था। ये तो आप लोगों को क्लियर हो गया होगा कि भैया कौन सा लेना है और कौन सा नहीं लेना है, और इसमें DAC DAC लिखा होना ज़रूरी है, तभी वो Samsung के मोबाइल के साथ, यानी कि जो भी Samsung का आपका मोबाइल है उसके साथ काम करेगा, अदरवाइज़ नहीं। अब आप ये सोच रहे हो कि भैया DAC DAC बोल रहा है बंदा, DAC होता क्या है? <laughs> तो उसके ऊपर मैं एक पूरा डिटेल्ड वीडियो बाद में बनाऊंगा, जिसमें कि मैं आप लोगों को, क्योंकि वो एक बहुत ही अलग टॉपिक है, ऑडियो से रिलेटेड टॉपिक है, और उसके ऊपर एक डेडिकेटेड वीडियो बनता है, ऐसा शॉर्ट में बता देने से नहीं होगा। तो यदि अभी फ़िलहाल आप लोगों को ये वीडियो पसंद आ गया हो तो भैया जो नीचे लाइक का बटन लगा है उसको ज़रूर दबा देना, और यदि आप लोगों को मुझसे कुछ भी पूछना हो इससे रिलेटेड या किसी भी चीज़ से रिलेटेड, वो आप नीचे कमेंट सेक्शन में लिख के मुझसे पूछ सकते हैं। और यदि आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो भैया उसे भी सब्सक्राइब कर लेना। फिलहाल मैं आप लोग से आगे लेना चाहता हूँ, आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।